सबे चगस्तमू की और से आप सभी देश वासियों को नवरातरी बर्व की भारतिक शुक काम लाए रुपे प्रतीम हाद दिया जाएगा उन्होंने कहा कि योजना के अंतरगत युवाओं को इंजीनियरिंग, इलेक्ट्रोनिक्स, प्रबंदन, होटल मेनेजमेंट, टूरिज्म, आईटी, बैंकिंग, कानुन, समित विभिन शित्रों में ट्रेनिंग दी जाएगी इस दोरान उन्हें 8,000 रुपे सरकार की तरफ से दिये जाएगे, कंपनी अलग पैसा देगी जो पच्चे काम सीखना चाहते हूं, उन सभी बच्चों के लिए पोटल पर एक जून से रजिस्ट्रेशन शुरू हो जाएगा, और एक जुलाई से पैसे मिलना प्रारम हो जाएगे, यह की सबसे बड़ी अप्रेंटिस शिप योजना है, मुक्षे मंदरी निका की प्रदेश में राजिस तरिये युवा आयो का पुनर गठन 5 अपरल तक कर दिया जाएगा, ताकि आपकी सुझाव आते रहें, अगले साल से बचट में युवा बचट शामिल किया जाएगा, राशी का वित्रण मानियमकवंतरी जी कर रहे हैं, इसमें गाउं के स्कूल से बारवी की कख्षा, साथ प्रतिशत से ज़्यादा अंकों से जो बच्चियां प्राप्त करती हैं, उन्हें ये साहता दी जाती है, उच्छी शिक्षा विभाग द्वारा मानियमकमंतरी ने जा कर रहे हैं, उच्छी शिक्षा विभाग की, मुख्यमंतरी जन कल्याण योजना के तहट लाब योजना के तकनीकी शिक्षा एवं कौशल विभाग द्वारा मुख्यमंतरी मेधावी योजना अंतरगत, चिकिस्ता शिक्षा, तकनीकी शिक्षा और उच्छी शिक्षा के 318 182 लाबहारतियों को 175 करोड़ रुपए के लाब वित्रण के लिए मानिमिक मंत्री जी से आग रहे और खेल तथा युबा कल्यान विभाग के द्वारा 36 वे नेशनल गेम्स गुजरात में 132 विजेता खिलाडियों को 4 करोड 38 लाख रुपए के नगत पुरसकार की राशी अब मानिमक मंत्री जी उनके खातों में अंतरित कर रही है 4 करोड 38 लाख रुपए की राशी मानिमक मंत्री जी के करकमनों से इन ख्लाडियों के खातों जूटिए बार्वी के बाद जिनकी पढ़ाई झूट गई है या जिनने पढ़ाई छोड़ दी है और केवल बार्वी नहीं बार्वी के अलावा भी जिनको लगता है कि हमारा graduation हो गया और graduation के बाद अब हमको कहीं न कहीं जब तक जाव परमानिंट नाम बिले तब तक कुछ तो साहरा मिल जाए तो मेरे बच्चों आज मैं आप सब के बीच में इस योजना की घोटना कर रहा हूँ जिसका नाम है मुख मंत्री युवा कौसल कमाई योजना अब इस योजना में क्या होना है जराइए मेरी बाद धान से सुन लहना मेरे बेटा बेटियो परमानिंट जाब के लिए हमको काम सीखना आना चाहिए जब एक बड़ी विसंगती है बड़ी विसंगती के एक तरफ तो कई कामों के लिए लोग मिलते नहीं है योग और दूसरी तरफ कई बच्चे बेरोजगार बैठे हैं अब इसका रास्ता हमने निकाला है मेरे बेटा बेटियो जिनकी पढ़ाई पूरी हो गई और वो तदकाल चाहता कि कुछ तो पैसा उसके पास आए तो उसके लिए हमने ये तह किया है कि अलग-अलग सेक्टर में उद्धोग में क्या है वो जोटे उद्धोग हो क्या है वो बड़े उद्धोग हो MSME हो या बड़ी कंपनी हो जैसे अभी कुछ बच्चों को आपने देखा कंपनियों ने रोजगार दिया तो उद्धोग में उद्धोग के साथ साथ सर्विस सेक्टर में उद्धोग सर्विस सेक्टर चार्टर्ड एकाउंटेंड ड्रेड मतलब जो खरीदने बैचने का काम होता है इंडस्ट्री 4.0 ऐसे सबी सेक्टर्स में तक्निकी जैसे सेक्टर्स में हम युवाओं को ट्रेनिंग दिलवाने का काम करेंगे और ट्रेनिंग के दोराँ उनको 8,000 रुपया मैना दिया जाएगा 8,000 रुपया मैना इसके छेत्रों के इंजिरिंग इलेक्ट्रोनिक्स मेकिनिकल सिविल प्रबंदन मंसब मैनेजमेंट और मार्केटिंग का छेत्र गिग एकोनोमी गिलू कॉलर जाब्स सेवा छेत्र जैसे होटल मैनेजमेंट टूरिजम और ट्रेवल अस्पताल रेलवे आईटी के छेत्र में आईटी और साफ्ट वियार डेवलप्मेंट छेत्र वित्ती छेत्र में बैंकिंग भीमा लेखा चाटर्ड एकाउंटेंड और अन्यवित्ती सेवाएं मीटिया और कला के छेत्र में कानून और विदिन जिर्मान के छेतर में अब ये मेरी बात को और जहन से समझना है कि आपको पढ़ाई पूरी हो गई वो कहते हैं बेरोजगारी भत्ता देंगे बेरोजगारी भत्ते से काम नहीं चलता हम आपको एक पोर्टल बनाएंगे पोर्टल पे बच्चों को रजिस्टर करेंगे और ऐसे काम में वो जाएंगे सीखने जिसकी इंडस्ट्री को भी जबवत होगी तो इंडस्ट्री में या अन्य संस्थान में जब वो काम सीखने जाएंगे तो काम सीखने के दौरान उनको कम से कम आठधजार रुपया तो हम देंगे इस योजना के अंतरगत सरकार की तरफ से और कंपनी उनको अलग से पैसा देगी तो उनके पास इतना पैसा होगा कि जब तक उनको रोजगार नहीं मिलता तब तक उनका काम चल जाएगा ये बेरोजगारी भत्ता नहीं है आठधजार रुपया मिलेंगे कंपनी के संस्थान के तरफ से भी मिलेंगे लेकिन काम सीखने के मिलेंगे और हमारी कौसिस ये होगी कि एक साल काम सीखने के बाद उसको वहीं या और कहीं पर्मानेंट जाब मिल जाए ताकि उसको भटकना ना पड़े हैं प्रदेश में राज इस तरी इवा आयोक का पुनर गठन किया जाएगा ताकि लगातार हमारा समवाद बना रहे आपके सुझाव आते रहें और इसलिए इवा आयोक का पुनर गठन 5 अपरेल तक कर दिया जाएगा इवा आयोक बनेगा जो इवाओं की समस्या सुनेगा और उसके समाधान का प्रयास करेगा अगले साल जो बजट आएगा उसमें इवा बजट सामिल किया जाएगा इवाओं के लिए बजट और उसमें हम इवाओं की कल्यान की किस योजना पर कितना खर्च करेंगे उसका पूरा ब्योरा देंगे एक बात और है केवल रोजगार नहीं अरे खेल कूद भी चाहिए कि नहीं चाहिए तो जोड़ से बोलो ना मामा नहीं धखता तुम धख गए का तो देखो इस साल साले 700 करोड रुपे का बजट है हमारे खेल बिभाग का और मेरे बेटा बेटियो अभी हमने मदप्रदेश में खेलो इंडिया यूथ गेम्स कर वाए थे अम मदप्रदेश में हर साल खेलो MP यूथ गेम्स आयोजित किये जाएंगे